हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। ATOMIC ENERGY CENTRAL SCHOOL से शिक्षक भर्ती का एक और विज्ञापन जारी कर दिया गया है, जहां प्री प्राइमरी टीचर्स की vacancy आई है, प्राइमरी टीचर्स की vacancy है, इसके अलावा ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स की भी vacancy निकाली गई है। सब्जेक्ट की अगर हम बात करें तो काफी सब्जेक्ट की vacancy है, जैसे कि टीजीटी में Hindi, English, Sanskrit, math, science की vacancy है, फिजिकल एजुकेशन टीचर्स की vacancy है और बहुत सारे कैंडिडेट जो कि आर्ट्स की पूछते हैं तो बिल्कुल आर्ट्स की भी vacancy यहाँ पर आई हुई है। ठीक है, काफी अच्छी जो है ये vacancy रहने वाली है। सैलरी की अगर हम बात करें तो केंद्रीय विद्यालय में जिस तरीके से सैलरी वगैरह, एज क्राइटेरिया वगैरह रहता है, उसी तरीके से जो है यहाँ पर भी रहने वाला है। सभी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल यहाँ पर आवेदन कर सकेंगे। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले जो है हम देखेंगे कि कौन सी पोस्ट है और उसमें सब्जेक्ट कौन-कौन से हैं, क्वालिफिकेशन क्या कही गई है। तो सबसे पहले देखें टीजीटी में इंग्लिश की vacancy है, एसएसटी सोशल साइंस की vacancy, हिंदी संस्कृत की है, मैथ्स फिजिक्स की है, general science bio and chemistry की है और फिजिकल एजुकेशन टीचर की vacancy है, मेल और फीमेल दोनों की। इंग्लिश में जो है ये कह रहे हैं कि इंग्लिश सब्जेक्ट आपका ग्रेजुएशन में आपने तीनों साल पढ़ा हो, साथ में बीएड आपका होना चाहिए और ऊपर जो लिखा गया है paper two, C TET paper two आपका क्वालिफाई होना चाहिए टीजीटी के लिए। सोशल साइंस में स्नातक में यानी ग्रेजुएशन में दो सब्जेक्ट आपके पढ़े हों, हिस्ट्री या geography या इकोनॉमिक्स या पॉलिटिकल साइंस, इन चारों में से दो सब्जेक्ट, जिसमें से हिस्ट्री या फिर geography तो जरूरी है, यानी एक सब्जेक्ट अगर हिस्ट्री है तो दूसरा geography हो सकता है, दूसरा इकोनॉमिक्स हो सकता है, दूसरा पॉलिटिकल साइंस हो सकता है। इसी तरीके से अगर एक सब्जेक्ट geography है तो दूसरा हिस्ट्री हो सकता है, इकोनॉमिक्स हो सकता है, पॉलिटिकल साइंस हो सकता है। साथ में जो है बीएड कंपलसरी रहेगा, सीटेट paper टू क्वालिफाई होना चाहिए। हिंदी या फिर संस्कृत के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो हिंदी या संस्कृत जो है आपने एक सब्जेक्ट के रूप में स्नातक के तीनों साल में पढ़ा हो। मैथ्स एंड फिजिक्स के लिए जो है वही है कि आपने मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स ग्रेजुएशन में दो साल पढ़े हो, बीएड भी जो है इसमें चाहिए। जनरल साइंस बायोकेमिस्ट्री के लिए केमिस्ट्री एंड बॉटनी या जूलॉजी ग्रेजुएशन में दो साल पढ़ी हो, कम से कम दो साल पढ़ी हो, ठीक है, और तीन साल पढ़ी हो तो काफी अच्छा है। और बीएड सभी में जो है सीटेट आपका paper टू क्वालिफाई होना ही चाहिए। फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए डिग्री आपकी होनी चाहिए फिजिकल एजुकेशन में।
अभी जो है बहुत सारे कैंडिडेट पूछते रहते हैं ड्राइंग आर्ट्स की जो vacancy है आए तो बिल्कुल बताइएगा। तो vacancy है यहाँ पर बैचलर ऑफ फाइन आर्ट या फिर बैचलर ऑफ विजुअल आर्ट्स या फिर इसके equivalent four year duration from a recognise university with a minimum 50 percent marks in all the four year together in the subject concern या फिर इसके इक्विवेलेंट सीजीपीए आपने किया हो, ठीक है। तो यहाँ पर जो है बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए, डिग्री या डिप्लोमा आपका आर्ट में ड्राइंग में होना चाहिए। सेकंड इन्होंने लिखा है कि proficiency in teaching in English medium, English medium में पढ़ाना होगा। पीआरटी के लिए अब इंग्लिश मीडियम यानी एनसीईआरटी की जो इंग्लिश मीडियम की बुक है वही आपको पढ़ाना रहेगा। प्राइमरी टीचर्स के लिए सीनियर सेकेंडरी ट्वेल्थ आपका होना चाहिए, साथ में डिप्लोमा आपका होना चाहिए, डीएलएड आपने किया हो या आपने बीएल एड किया हो या डीएड किया हो, ठीक है, या बीटीसी किया है। साथ में जो है सीटेट paper वन आपका क्वालिफाई होना चाहिए। पीआरटी तेलुगु की vacancy है, प्री प्राइमरी टीचर्स की vacancy है, तो इसमें जो है ट्वेल्थ के साथ में पास इन सीनियर सेकेंडरी या हायर सेकेंडरी सर्टिफिकेट एग्जामिनेशन और इंटरमीडिएट और its equivalent with a minimum of 50% marks in aggregate और इक्विवेलेंट सीजीपीए। नेक्स्ट जो है इन्होंने डिप्लोमा जो है साथ में होना चाहिए, यानी ट्वेल्थ के साथ में नर्सरी टीचर एजुकेशन आपने किया है या प्री स्कूल एजुकेशन या फिर अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन प्रोग्राम, ठीक है, जो कि दो सालों से कम का तो नहीं होना चाहिए, या फिर बीएड नर्सरी में आपने किया है या एनटीटी कोर्स किया है, तो बिल्कुल आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। इंग्लिश जो है यहाँ पर कहा है प्री प्राइमरी टीचर्स के लिए कि आपने ट्वेल्थ में इंग्लिश जो है एक सब्जेक्ट के रूप में पढ़ा होना चाहिए। और फोर्थ जो है कि कंपलसरी है, इंग्लिश मीडियम में ही पढ़ाना होगा। अब देख लेते हैं vacancy जो है कहाँ से आई है। तो ATOMIC ENERGY CENTRAL SCHOOL Hyderabad से vacancy है और ये जो vacancy है प्योरली कॉन्ट्रैक्ट बेस पर vacancy है, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट बेस पर vacancy है, ये परमानेंट vacancy नहीं है। अब देख लेते हैं सिलेक्शन कैसे रहेगा। Mode of selection written exam होगा और इसमें लिखा है only shortlisted candidate will be called for written test. तो रिटन test रहेगा, एमसीक्यूज आपके 50 क्वेश्चन रहेंगे, डेढ़ घंटे का समय आपको दिया जाएगा। 50% मार्क्स जो है आपको लाने होंगे जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट को और 45% लाने होंगे SC, ST, OBC, physical challenge candidate को। रिटन test क्वालिफाई जो कैंडिडेट कर लेंगे तो सेम डे उनका स्किल test होगा, ठीक है।
तो यहाँ पर जो है एक आपका डेमो जो है वो तैयार रखें आपके किसी भी टॉपिक पर जो आपका सब्जेक्ट है उससे संबंधित। सैलरी आप देखें तो जो पोस्ट है प्री प्राइमरी टीचर्स की तो यहाँ पर 21,250 पर मंथ है। पीआरटी के टीचर्स की भी यही है सैलरी। टीजीटी के टीचर्स की जो सैलरी है 26,250 पर मंथ है। ऐसे कैंडिडेट जो कि फुल टाइम नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ पर लिखा है कि 170 पर पीरियड, हर एक पीरियड के लिए आपको 170 रुपए मिलेंगे। और अगर आप प्री प्राइमरी या फिर प्राइमरी टीचर्स की पोस्ट पर रहते हैं, टीजीटी के लिए जो है आपको पर पीरियड 210 रुपए यहाँ पर मिलेंगे। ठीक है, तो ऐसे कैंडिडेट जो कि परमानेंट job की तैयारी कर रहे हैं, गवर्नमेंट job की तैयारी कर रहे हैं, तो अगर वो यहाँ पर जाना चाहते हैं तो बहुत आराम से यहाँ पर जा सकते हैं। जैसे कि आपका सब्जेक्ट है अगर, और अगर आप फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं और आपको सब्जेक्ट भी आपका अच्छा होना चाहिए ऐसा आप सोचते हैं, तो कोई बुराई नहीं है कि आप लोग जो है पर डे के अकॉर्डिंग यहाँ पर जो है सैलरी भी ले रहे हैं और आपका जो सब्जेक्ट है वह भी अच्छा हो जाता है। तो दूसरी जो है कोचिंग में आप पढ़ रहे हैं जाकर, वहाँ पर बहुत जो है बड़ी बड़ी फीस देकर जो है आप लोग कोचिंग करते हैं। इससे अच्छा तो मेरा मानना ये रहता है कि आप लोग किसी भी प्राइवेट स्कूल में अगर vacancy निकलती है तो ज़रूर वहाँ पर पढ़ाया करें, क्योंकि जो सामने होगा वो सबसे ज़्यादा याद रहेगा। ठीक है, मैक्सिमम एज आप देखें थर्टी ईयर है पीआरटी प्री प्राइमरी टीचर्स की और थर्टी फाइव ईयर है टीजीटी की। एज रिलैक्सेशन है एससी एसटी को पाँच साल की, ओबीसी को तीन साल की, वुमेन कैंडिडेट को दस साल की और physi physically challenged as per the government of India norms. तो यहाँ पर दस साल की लगभग छूट रहती ही है इनको। Candidate have to submit filled in application. आपको क्या करना है, एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना है मेन वेबसाइट से। तो link यहाँ पर बहुत सारे दिए गए हैं, किसी पर भी आपको जाना होगा। फिलहाल मैं आप लोगों को एडवर्टीजमेंट जो दिखा रही हूँ वो ये है N F C dot government dot in. ठीक है, date आपको ध्यान में रखनी है, 26 फरवरी से जो है आवेदन स्टार्ट है, 9 मार्च 2024 तक ये चलने वाले हैं। बाकी जनरल इंस्ट्रक्शन जो है वो आप देख लें कि अटेस्टेड फोटोकॉपी एक पूरा सेट जो है आप लोगों को आपकी मार्कशीट, सर्टिफिकेट, डॉक्यूमेंट जो भी हैं एप्लीकेशन फॉर्म के साथ आपको अटैच करने हैं। No application by email, email से नहीं भेजना है, पोस्ट करनी है आप लोगों को। एड्रेस जो है यहाँ लिखा हुआ है, ऊपर जो एड्रेस था, principal coordinate coordination atomic energy central school two DAE colony ECIL post Hyderabad five triple zero six two, ये एड्रेस रहेगा। ठीक है, C TET qualification is must for PRT के लिए paper वन और टीजीटी के लिए paper टू। तो ये पूरा एडवर्टीजमेंट है। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करेंगे, दोबारा से जो है ये सारी चीजें आप पढ़ें, उसके बाद अप्लाई करें। कॉन्ट्रैक्ट बेस पर है फिलहाल ये vacancy. अब जो है मैं आप लोगों को बता देती हूँ एप्लीकेशन फॉर्म आपको कहाँ मिलेगा और ये पूरा एडवर्टीजमेंट पढ़ने को कहाँ मिलेगा। link मैं आप लोगों को शेयर करूँगी, उस पर आप क्लिक करेंगे, आपके सामने जो है ये पेज ओपन हो जाएगा। ये आप ऊपर लिखा है रिक्रूटमेंट, इस पर क्लिक करना है तो आपके सामने ये पेज होगा। यहाँ पर देखिए 7 फरवरी 2024, इसमें देखें प्योरली ऑन कॉन्ट्रैक्ट बेसिस या फिर per period basis in AEC school Hyderabad for the academic year 2024-25। Advertisement पढ़ने के लिए आपको इस पे क्लिक करना है, एप्लीकेशन फॉर्म के लिए आप लोगों को इस पर क्लिक करना है। ठीक है, तो ये एप्लीकेशन फॉर्म आपके सामने आ जाएगा। इसे आप लोगों को डाउनलोड करके फिल करके और अपने जितने भी डॉक्यूमेंट हैं उनको इसके साथ में अटैच करके और सेंड कर देना है। फीस वगैरह मुझे तो कोई भी नहीं नजर आई है कि कोई फीस यहाँ पर लग रही है, कोई भी फीस नहीं लग रही है। फिर भी आप दोबारा से देख लें, क्योंकि कभी ऐसा हो जाता है कि मेरी नज़र ही ना पड़ी हो, बाकी मुझे तो कहीं पर नज़र नहीं आया कि एप्लीकेशन फीस यहाँ पर है। ठीक है, एप्लीकेशन फीस नहीं है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट vacancy जिस भी राज्य की जारी होती है, क्योंकि जितने भी राज्यों की vacancy जारी हो रही है शिक्षक भर्ती से जुड़ी, सभी कवर करने के बारे में सोचती हूँ। कोई भी कैंडिडेट जो है वो बिल्कुल ऐसा ना सोचे कि हमारे राज्य की vacancy आती है तो यहाँ सूचना नहीं दी जाती है। बिल्कुल आप लोगों को रेगुलर जो है आप बने रहें, आपके राज्य की vacancy आपके लिए जो है vacancy बिल्कुल आएगी। अगर अभी तक आपको नजर नहीं आई है तो आप लोग चैनल पर बने रहें और लगातार देखते रहें। बहुत ही जो है छोटा वीडियो बनाने के बारे में सोचती हूँ ताकि आप लोगों का टाइम भी वेस्ट ना हो और आप लोगों को जो जानकारी जो भी चाहिए वो आपको मिल सके समय पर। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि आपके दोस्त रिलेशन में जो भी job करना चाहते हैं, जो भी job के लिए जो है परेशान होते हैं कि vacancy की सूचना ही उन्हें नहीं मिल पाती है, तो समय पर मिल सके। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.